जय हिंद दोस्तों, सभी कैंडिडेट का एक सपना होता है एक सरकारी नौकरी हो जाए, तो इस सपना को पूरा करने का एक शानदार मौका आ गई है। अगर आप सिर्फ और सिर्फ 10वीं पास हैं तब इस vacancy में आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। एक चीज मैं आप लोगों को पहले बता दूं, परमानेंट सरकारी नौकरी है और ये जो vacancy है ना वो स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के तरफ से आई हुई है। आज मैं इस vacancy का ए टू जेड जानकारी आसान भाषा में बताने वाला हूं, ताकि आप लोगों को इस भर्ती से लेकर के किसी भी प्रकार का डाउट ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। बस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए डेली update के लिए सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए दोस्तों, इस vacancy में अगर हम योग्यता की बात करते हैं तो केवल अगर आप 10वीं पास है, मैं परसेंट के बारे में नहीं बोल रहा हूं, मिनिमम परसेंट से जो पासिंग नंबर होती है उससे पास है, आप एलिजिबल है। और रही बात टोटल सीट की, यानी कि टोटल vacancy की, तो बता दूं 510 पदों पे भर्ती जारी हुई है, जिसमें एज आपका 18 से 35 साल, 18 से 35 साल जो एज है वो जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए है। बहुत सारे कैंडिडेट कमेंट करते रहते हैं, सर हमारा 30 प्लस एज हो गया है, हमारे लिए कुछ vacancy बताइए। भैया आ गई है 18 से 35 ईयर, ठीक है। बाकी जो रिजर्वेशन के तहत है उनको एससी एसटी को 5 साल छूट, ओबीसी को 3 साल छूट एज में मिलने वाली है। अगर हम फॉर्म की फीस के बारे में बात करें तो यूआर यानी कि जनरल कैटेगरी, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस 100 रुपया है, ठीक है। ओबीसी के अंतर्गत जो बीसी हो गया, ईबीसी हो गया, बीसी टू हो गया, ये सभी आते हैं, ठीक है। एससी एसटी 50 रुपया और पीएच कैंडिडेट जीरो जीरो रुपए। ये जो vacancy परमानेंट सरकारी भर्ती है स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के तरफ से। और एक चीज बता दूं, field worker की vacancy है। ये परमानेंट सरकारी नौकरी चाहते हैं बिना हेडेक वाली काम, तो फॉर्म फिल कर दीजिए। आज से ही इसका vacancy का फॉर्म स्टार्ट हो चुकी है। अप्लाई डेट 1 अगस्त 2024 से लेकर के 31 अगस्त 2024 तक होने वाली है। अगर वेतन की बात करते हैं तो मिनिमम 18,000 से लेकर के 56,900 लेवल 2 के आधार पे आपका सैलरी रहेगा। ग्रुप सी लेवल के अंतर्गत पोस्टिंग है, ठीक है। अब लेवल 2 के अनुसार आपका सैलरी रहेगा तो 18,000। देखिए एक चीज मैं बता दूं, इन हैंड आपको 30,000 प्लस देखने को मिलेगा। एचआरए वगैरह मिला करके तो आपका सैलरी लगभग 35,000 के आसपास पहुंच जाएगा, ठीक है। ऑल इंडिया के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और रही बात इसमें अगर हम सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं, चयन प्रक्रिया की, तो सिर्फ रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और जो मेडिकल की सर्टिफिकेट है वो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल से बनवा करके ज्वाइनिंग के टाइम सबमिट करना होता है। बस इतना ही है, आपका क्लियर हो जाएगा। और रही बात इसमें जॉब लोकेशन की, तो भैया जॉब लोकेशन कहाँ मिलेगा आप लोगों को? तो जॉब लोकेशन चाहे मेल कैंडिडेट हो या फिर फीमेल कैंडिडेट हो या फिर पीएच कैंडिडेट हो, जॉब लोकेशन आपको झारखंड के अंतर्गत मिलेगा और field worker की पोस्ट है झारखंड राज्य के अंतर्गत। ठीक है, सिलेबस तीन भाग में आपका पेपर होने वाला है। पहला भाग भाषा ज्ञान, तो भाषा ज्ञान में 120 क्वेश्चन आएगा, दो घंटा का टाइम रहेगा, वन बाई थर्ड निगेटिव रहेगा, एक क्वेश्चन तीन नंबर का रहेगा। हिंदी का 80 क्वेश्चन आएगा, इंग्लिश का 40 क्वेश्चन आएगा। और एक चीज मैं बता दूं, इन सभी में मैं जितना भी बता रहा हूं आपका 30 परसेंट मार्क पासिंग नंबर है, आपको मिनिमम 30 परसेंट अंक लाना जरूरी है। ठीक है, दूसरा जनजातीय भाषा, तो इसमें 100 क्वेश्चन रहेगा, 300 नंबर का रहेगा, दो घंटा का टाइम रहेगा, वन बाई थ्री इसका भी निगेटिव मार्किंग है। ठीक है, जनजातीय भाषा का। और एक चीज बता दूं, इसमें भी दो घंटा का टाइम रहेगा, एक क्वेश्चन आपका तीन नंबर का होने वाली है। तीसरा आपका सामान्य ज्ञान से रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा, 120 क्वेश्चन रहेगा, दो घंटा का टाइम रहेगा, one by three negative marking है, जिसमें एक क्वेश्चन आपका तीन नंबर का रहने वाली है। जनरल अवेयरनेस 40 क्वेश्चन रहेगा। झारखंड का जीके, अब ये झारखंड का पोस्टिंग देगा तो झारखंड का जीके आएगा 50 क्वेश्चन आएगा, गणित आएगा 10 क्वेश्चन, विज्ञान आएगा 20 क्वेश्चन। इस प्रकार से टोटल 120 क्वेश्चन है और इस सभी में आपको 30 परसेंट अंक लाना है, तभी आप क्वालिफाई कर पाएंगे। और एक चीज बता दूं, आपके रिटन एग्जाम के प्राप्तांक के आधार पे ही आपका मेरिट बनेगा। शानदार मौका है, बस एक एग्जाम दो रिटन एग्जाम, उसके अलावा ना तो आपका हाइट चेकिंग, फिजिकल टेस्ट, ये मतलब कुछ भी नहीं है, लंबी कूद, ऊंची कूद, गोला फेंक, ये कुछ भी नहीं है, बस रिटन एग्जाम दो, मेरिट लिस्ट में नाम आ गया और सीधा सीधा आप ज्वाइनिंग के लिए तैयार हो जाओ। ठीक है, एक शानदार मौका है। हालांकि ये vacancy field worker की ग्रुप सी लेवल की और लेवल टू के अनुसार सैलरी है, लेकिन है तो परमानेंट सरकारी नौकरी, टाइम टू टाइम आपका थ्री परसेंट इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा। ये जो vacancy है ना, वो आप लोगों को बता दूं Jssc के तरफ से निकाली गई है field worker की 510 पदों पे। अब ये field worker की vacancy है तो आपको फॉर्म कहां मिलेगा, तो फॉर्म घबराने की जरूरत नहीं है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देगा, वहां से जाकर के आप फॉर्म फिल आसानी से कर सकते हैं। अंत तक वीडियो देखना दोस्तों, हर एक vacancy का मैं बताते रहता हूं कि लास्ट तक वीडियो देख लीजिएगा, आपको पूरा क्लियर इसी वीडियो में हो जाएगा। फॉर्म कैसे फिल करना है, क्या है, सब कुछ स्टेप बाय स्टेप हर एक जानकारी मैं हर एक वीडियो में प्रोवाइड कराते रहता हूं। बस आप लोगों से हमेशा एक ही मांग रहता है, सभी जानकारी आपको फ्री में प्रोवाइड कराता हूं, बस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बस इतना ही मांग रहता है। ठीक है, तो देखिए तीस परसेंट क्वालिफिकेशन के आधार पे बस लिखित पेपर यानी कि रिटर्न एग्जाम के आधार पे आपका सिलेक्शन है, तो इससे शानदार मौका आप लोगों को नहीं मिलेगा। परमानेंट, ठीक है, सरकारी भर्ती है, सरकारी नौकरी है, ठीक है। तो ये परमानेंट सरकारी नौकरी दसवीं पास के लेवल में, जो दसवीं पास की vacancy होती है ना, वो अभी के टाइम पे सबसे आसान नौकरी होती है। इसके नीचे की जो vacancy ना, वो सिर्फ और सिर्फ कोर्ट के अंतर्गत आती है, वो भी प्यून वगैरह की, बाकी कहीं पे आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। तो सबसे आसान नौकरी होती है दसवीं पास वाली, और ऐसे vacancy को कभी आपको मिस नहीं करना चाहिए। ऑल इंडिया के कैंडिडेट को हर एक vacancy के बारे में जानकारी होना चाहिए। मेरा, मेरा ये मानना है दोस्तों, चाहे आप भरो या ना भरो, जितनी भी vacancy निकल करके आती है सभी के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। क्या पता जिस vacancy में आप फॉर्म फिल किए वहीं पे आपका सिलेक्शन हो जाए। मैं एक चीज और हमेशा बोलता हूं, हर एक vacancy जिसमें आपका क्वालिफिकेशन मैच कर जाता है, एज मैच कर जाता है, उसमें फॉर्म फिल करो। क्योंकि देखिए हर एक vacancy बार बार नहीं आता है, कोई दो साल बाद, चार साल बाद, पांच साल बाद भी आती है। तो इतना वेट नहीं करना, ऐसा मत सोचना कि हम नेक्स्ट टाइम देख लेंगे, इंतजार बहुत लंबा हो सकता है। जरूर हर एक vacancy के बारे में जानकारी रखिए। दसवीं पास शानदार vacancy आ गई है पांच सौ दस पदों पे field worker की, ठीक है। किसी भी प्रकार का अगर आपके मन में सवाल है तो कमेंट कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऑफिशियल Website का लिंक डिस्क्रिप्शन में है और आपको Telegram चैनल का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर के अवश्य फॉलो कर लीजिएगा। हर एक vacancy की update छोटी से छोटी वहां पे मिलती रहती है। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई गवर्नमेंट जॉब, नई सरकारी नौकरी का update के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।